कि दोस्तों गॉर्मेंट एक्जाम के तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल प्रिपरिशन एड़ा को और वैल आइकन दबाईए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड स्वागत आप सभी का हमारे चैनल प्रिपरिशन एड़ा के अंदर दोस्तों आज पढ़ने वाले हैं केमिस्च चैप्टर नमर पहला पढ़ने वाले है और यह अगर बात कि पहले तरके पहला इंट शेप्ट्राइब कुछ आपको मिलने ही वाला है यह chapter पूरे English में explain कि आईगा लेकिन अगर आपको लिलगा है तो आप मेरी केमिस्ट्री की दूसेंट की इंपोर्डेंट वद्स बना रखें इसमें अप जाके हिंदी में देख सकते हैं वहां पर पूरा चैप्टर थो पूरे ही नोड हो जाकर देख देख सकते हैं यहां मैं आपको इंगलिस में रीड करके बताऊंगा लेकिन आपको अच्छे सापके दिमाग तक जो पहुचाना आ है अपनी मदर लैंग्वेज में तो मैं आपको इस सब्स्टान्स के नेश mobile देखे सब्सक्राइब गारे में जिनके तो में जाता है जिनका फिस्टिकल क्लासिफिकेशन होता और कुछ होते जो क्लासिफिकेशन किया जाता है जिनका केमिकल बेश्स पर तो केमिकल क्लासिफिकेशन देखने और फिसिकल आ से फिसिकर स्थी आ गए तो तो प्योर सबस्टांस वोड़ा होदा है और मिर्टा मिकुर्ण हम इस कधने वान है कि मृट्रांस का प्योर सबस्टांस किसा कहते हैं और मीक्शर किसा कहते हैं तो देखे प्योर सबस्टांस और मीक्शर तो प्योर सबस्टांस होते हैं जो नैश्रल तोर पर किसी दूसरे सबस्टांस नहीं बनते हैं वो खुद अपने आप में ही पाए जाते हैं अगर सिल्वर पाई जा रह अगर Water कुदरती तोर पाई जा रहा है तो यह Water है यह Water एस्ट विश्ट हो गया अगर वाइटर प्यूर सब्स्टांस हो गया तो इसका मतलब यह है कि वाइटर को किसी और चीज़ से ने ड्राइब कर सकते वाटर कुद्रती तोर प्यूर प्यूर फोम में ही पाए राएगा अब देखो यह बात अलग है कि आपने कैमिकल प्रोसिस के तुरू किसी दूसरे चीज़ों को मिला मिला करका आपने वाटर बना दिया यह अलग चीज़े लेकिन वाटर के अंदर होगा दो होंगे एक औक्स वाटर को मैं यह बात तो मिला तो मैं सिसी और सबुस्तान्स में सा अलग नहीं करते हैं तो प्योफटान्स के बारा में और बेग्चन अबीक देख लेते ہیں कि थैनकी यह तो यहvida, अगर सिल्वर प्यूर फॉर में पाए जा रहा तो यह तो है तो होता है होता है होता है जिनका फिजिकल नेचर सेम सेम होता है होते हैं जो बिलकुल अलग होते हैं अब आलिमेंट की बात की याद करनी है तो आपको उसको मैं तो याद करा रखा प्लेलिस में जाएगा वहां पर बहुत अच्छे चीज़ आपको बता रही है बहुत सारी चीज़ बदेश्त के इंपूरेटेंट महीने के आपको आईसे जाएंगे कि आप कभी भूलो गे नहीं और वहाँ वहां बहुत साही चीडिक ट्रू याद करा रखा है अगर आप बात करें राजे सबाल सीट की लोग सबाल सेट की बिद्दान परिशत की इन सारी की सीटों को मैंने ट्रिक के तुरी याद करा रखा और वहां बहुत कुछ है आप खुछ जा करने से कुछ नहीं होगा आपको खुदी अंदाज हो जाएगा इसके अदर मैटल के अगर प्यूर फॉर्म की बात किया है तो प्यूर फॉर्म एलिमेंट की पा मिक्षर और इन ओर टे करने सोलेड इस्टेट जैसे कि हम देखते है फिजिकल क्लासिफिकेशन के यह इसाफ से तो सौलेड सिट वह होती है जिसके अंदर जो एक शेप में होता है और इसका फिक्सरब वोलिव हो था और फाइन शेप में हिसका अरे उसका अरेंजमेंट सबस्क्राइब कर दोसरा आती स्टेट लिक्विड इस्टेट एक इंपोर्टेंट कोशन जो बनता है 服कirasalिदी का सबस्केद्स जाद साथ होटेंeten वो स्वस्वील है लिक्विड में सब दूर होते हैं और गैस में तो बहुत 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 आंजे हुआ तो इस तो यह गैस यह लिक्विड है और यह a Скे में ej impact के बहुत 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 दूर होते यहिया थोड़े दूर थोड़ के बीच में उनुदिकरच शोड़ में आप आप और में हुजा। टालिकुूड फिस टफिद के बहुत वाल्यूम बेट नौधे शेप लिक्विट बो होते हैं इनधा फिक्ष्ट का डेफिनिट वौलियूम्स था फिक्स्ट आपपनधा लेकिन उनकी शेप नहीं होती आप जिस तरह बरतन प में उनको घसेप कर लेए तो हो ले लेते हैं जैसे के नाइट्रोजन, अमोनिया, ओक्सिज़िन का फर्मूला क्या होता और टू नाइट्रोजन क्या होता ए अटू अमोनिया क्या होता ऐन इस थ्री ऑपको बेसिक पता होने हुआ है मैं कुछ आते हैं के इसमें कुछ आता है इसेयर निवाइद पूर्वाइगी लिकुड हो जाएगी तो यह द्यान रखें इसका उल्टा भी होता अगर वैपर इस ट्रीम उसको आप कंडेंस करो गए और ज्यादा कूल करो गए तो वह सौलिड इस्टेट पहुंच जाएगी अब आइस का मतलब सोलिड को वाटर में वाटर को वैपर में वैपर को लिक वाटर में वाटर को वाटर को आइस में चलता रहता तो इन कंद वर्जन को मैं थोड़ा बता देता हूं प्रॉसेस बता देता हूं जब आइस अगर वाटर की बात की जाए और वाटर का आइस है आइस को गवाटर बनाते हैं तो इसको गवालते हैं मेल्टिंग को भाणतर बनती है तो वपभा पॉ राइजेशन 200 वैपर से एक रहा गया इस से बाहट iemand इसको यहां सॉलीड ले तो यह सब्ली मेशन टीस सब्ली में इशन न बापर से बन गया वाटर तो यह कंडाय सेशन अ अब वाइपर से बन गया आईस वाइपर से बन गए आइस वाइपर से बन गया आईस तो इसका नाम आता है तो अब आगा देखते हैं इसमें इसकंदर आती प्योर सबस्टांस की पहली काटेगरी आती है सबस्टांस किन को बोलते हैं सबस्टांस की बात कर रहे हैं इसके अबरा इलेमेंट भी कंपाउंड भी आहेंगे पहले पहले मेंटों की ऐसे सिंपलड फोम सबस्टांस कि हैं एसी सिंपलेस्ट फ़र्म है जो ना तो तूटे इपने छोटे-चोटे पार्टों में उन्हाँ है चोटे-छोटे पार्टों साइज ली यह फिर इसली यह फिर सिंपल वे में यह रीजिए ना तो बनाई जा सकती है कैमिकल प्रॉससस से तो आप समझगे होंगे एलिमे एक फिसिकल और इस्टेवल स्टेट में इसलवर ही पाया यह तो यह एलीमेंट कि तो यह है जासकता है और्डिनरी वे मैं तो यह होता प्योर सब्स्टांस इसी तरह से प्योर सब्स्टांस बात कई वह इसे हैं यह नौन मेंटल और मेंटलोड अब मैर्टल क्यों होते हैं एक ते लेकिन एक मैटल ऐसा है जो ले में तो पा आते हैं क्यों कहा जाता है क्योंकि यह कंड़क्टिविटी शो करते हैं कि यह गुड़ कंड़क्टर होते हैं करे एव्य हीट के और इनके अंदर फ्री एलेक्ट्रोंस बहुत ज़्यादा होते हैं और हाई मेल्टिंग पॉलिंग पॉल्टक होते हैं मतलब ही यह बहुत जाए और एक के वारे में इसके अंदर कुछ एक्जामपल आयरन को पर सिल्वर गोर्ड अलिमिनियम जिंक एक्सक्टर यह मेटल्स के एक्जामपल है अब नोर मेटल वो होते हैं जो मेटलिक प्रॉपर्टी तो शो नहीं करते मतलब अपने अंदर से इसली इलेक्टर सेटी को पास नहीं हो होते हैं जैसे के इसके काफी सारे मिल सकते हैं लेकिन इसमां आपको यह ध्यान रखना है कि अच्छे कंड़क्तर नहीं होते हैं एक तो यह होते हैं कुछ जो हीड के लिए लेकिन temperature के लिए हैं तो कर देते हैं electricity के लिए नहीं करते हैं तो यह होते हैं non-metals non-metals यह बहुत अच्छे ductile भी नहीं होते हैं ना यह बहुत अच्छे malleable होते हैं यह तूट जाते हैं एक तम जैसे nitrogen, oxygen, sulfur, phosphorus for us, the non-metals are the elements with properties opposite to those of metals, they are found in all state of matter, यह सभी अलग-अलग state of matter, यह सभी अलग-अलग state of matter, यह इनकी property metals से अलग होती है, they do not possess luster, exception iodine, lakshar मतलब चमक, जिस तरह से metal के अंदर चमक पाई जाती है, एक चमक होती है metal की एक रोशनी होती है, अगर आप metal की sheet हो आपके पास, तो आप देखिए एक उसमें एक अलग चमक दिखाए दीगी, तो लक्षर जो है, वो electrons, free electrons की वरिशा होता है, और वो लक्षर जो है, non-metals के अंदर नहीं पाई जा सकता, metal के अंदर पाई जाता है, लेकिन आयोडीन एक इसका एक आयोडीन एक इसके अंदर लक्षर भी पाई जाता है, दे आर पूर, दो पूर conductors of electricity, यह electricity के बहुत बुरे conductor होते हैं, बहुत बुरे वाले electricity के इसके पास नहीं होती, और मैंने कहा, electricity के बाद कहा, मैंने हीट, तो यह हीट के अच्छे conductor होते भी हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ नहीं भी होते, exception graphide, graphide एक ऐसा, ऐसा non-metal है, जो conductivity शो करता है, graphide के अंदर एक पाई electron फिरी रहता है, जिसकी वाजी से conductivity आती है, यह पाई electron ही इलेक्टोनों को, यह पाई electron ही चार्ज केरियर का काम करता है, ग्रिफाइड के अंदर इसलिए, ग्रिफाइड जो है, नौन मेटल की category में आने के बाद भी अपने अंदर से electricity पास कर देता है, मतलब conductivity शो कर देता है, तो यह एक ऐसा, ग्रिफाइड एक ऐसा non-metal है, जो conductivity शो करता है, तो यह सब है, they are not malleable, देखो दो property होती है, यह होता malleability, और यह होता ductility, तो malleability क्या होती है, और ductility क्या होती है, malleability यह होती है, कि आप जैसे के metals की बात की जाए, तो metals की आप sheet बना सकते हो, sheet के आपने थोड़ा सा metal लेया, उसको पीट, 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 पीट के लंबा चोड़ा कर दिया, आपना सोने का चांदी का बर्क देखोगा, मिठाईों पर लगा हुआ, तो वह malleability को शो करता है, बहुत छोट असा point रखते हैं, उसको मार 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 के इतने चोड़ा कर देते हैं, बहुत चोड़ा कर देते हैं, यह क्या है, यह है, malleability, ductility होती है, कि मुलायम पन, मुलायम पन होता, मुड़ जाती है, खीच ले दें, पकड़कों को तार बना देते हैं, तो यह ductility को शो करता है, अब नौन मेटल्स के अग्जांपल जैसे के hydrogen हो गई, carbon हो गई, oxygen हो गई, nitrogen हो गई, sulfur हो गई, phosphorus हो गई, यह सारे के सार non-metal आपको याद कराए थे, एक बार फिर करा देता हूं, bo, c, g, r, anti, telupo, bo, c, g, r, anti, telupo, यह metalloids है, before boron, s, for silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, और polonium, यह सारे के सारे बोलते हैं, इसको अर्दचालक, सूप, अर्दचालक बोलते हैं, semi-conductor, तो यह वो होते हैं, जो ज्यादा temperature पर तो conductivity शो करते हैं, लेकिन कम temperature पर यह बहुत ज्यादा resistance हो करते हैं, पूरे की तरह, insulator की तरह, विहब करते हैं, जैसे कि water हो गया, sugar हो गया, salt हो गया, chloroform, alcohol, etc अब आता, compound, हमने pure from the element की, अब pure from the thing, compound की, तो compound भी दो तरहां के होते हैं, एक होता, organic compounds, second one is, inorganic compounds, in first one, organic compounds, the compounds obtained from living sources, जो living sources, substance पैदा होते हैं, बनते हैं, मिलते हैं, उनको बोलते हैं, उनको बोलते हैं, organic substance, organic का मतलब ही यह होता है, कि living, the term organic is now applied to hydrocarbons and their derivatives, for example, carbohydrates, proteins, oils, fat, etc are organic compounds, hydrocarbon किसको बोलते हैं, hydrocarbon, देखे हैं, hydro, hydro means water, water के carbon, water के carbon को बोलते हैं, hydrocarbon, यह hydrocarbon का फॉर्मूला हो गया, आप को इसा भी हाइडो कार्वन दुना सकते हैं, इस से, proteins आपको पता है, यह भी हाइडो कारवन हुते हैं, सब के सब हाइडो कारवन है, हाप आपाता इन जगानिक कमपाउं, the compounds obtained from non living, it is important, underline it, non living sources, such as rocks, minerals, these are called inorganic compounds examples of no inorganic compound is common salt marble washing soda etc these are inorganic compounds the formula is common salt is NACL common salt formula hoda NACL and washing soda hoda hoda sodium carbonate and a 2-0-3 permanent hardness दूर करने की लिए यूस किया जाता है permanent hardness water की दूर की जाती है अब अगले अच्छा है मज़ेदार है mixture के बारे में देख लिए mixture कहते किसको है actually a material obtained by mixing two or more substances in any indefinite proportion is called mixture mixture बहुत है जिसकंदर आप दो से ज्यादा दो यह दो से ज्यादा अधिक material को आप मिला देते हूं that is called mixture the properties of the components in a mixture remains unchanged जो properties होती है element की जो आपने मिला है वो element जो खुद element मिले हुए है जो पधार्त मिले हुए substance मिले हुए है उन substance की property change नहीं होती है example is milk to sea water petrol paint glass cement wood these are the common examples of mixtures milk is a mixture sea water is a mixture sea water का अदर पहुत कुछ होता अधा मिल के अदर water होता ही होता शार्त में fat भी होती है कि ऑसी वाटर की बात किया है तो इसके अंदर बहोघ जादा salt होते है चिली salt paper होता है एने प्रवाइब लोगा पैट्रोल की बात किया है तो प्रवाइड होते हैं इन सब के अंदर क्या मिक्षर है बहुत ज़्यादा अधिज आर आफ्टाइप्स होजिनेस मिक्षर हैं हिट्रोजिनेस मिक्षर अब हम पढ़ने हैं कंपाउंड की करते हुए तो और यह यह दो ही होते हैं हैं दो तरहां के होते हैं अब बात किला折्व इन और सीपमॉजिनियस और है ट्रोजानियस कि होते है मिक्शिट को सब्सक्राइब जो आइլ्सक्रिय fenomen थे कर लाता है जोप पूरा का पूरा मिक्शर एक ऐसे लगे 와 पूर जो पूरे सिस्टम के अंदर सेम हों तो वो तो वह साराक सारा तब जाके यह होमोजीनेस मिक्शर के लाएंगे हो मतलब होता सेम जीनेस मतलब सेम मिक्शर तो वह कब कहलाते हैं जब थूर उनका सेम रहता सेम रहता तभी यूनिफर्म रहता ऐसा नहीं हो कि नीचे जो है गाड़ा पना आ गया मतलब बहुत दा अगर बांडरी के लाएगी उपर वाला लोग नीचे वाला है अगर आपको पता चलगे होगा तो इस तरह की बांडरी नहीं होती जैसे कि इस बांडरी आपको देखने से लग जाएगा कि यार उपर कुछ अलग है और नीचे कुछ अलग है अपने कुछ बहुत सारे टेल से होते हैं और ऐसे होते हैं कि आप मिक्शर मिला हुआ होता कुछ इंप्यूरिटी होती है और आप एक दिन या दो दिन के लिए रख देते ता नीचे कुछ गाड़ा-गाड़ा काला-काला सा पधार दिखा तो यह जो कहलाएगा होमोजीनियस नहीं इसके बहुत सारे एक्जामपल है इसके बहुत सारे एक्जामपल जैसे कि मड को आप वाइटर में डिजॉल्व कर दीजिए अब अगर आप 20 मिनिट के लिए रख दो तो मड नीशे बैठ जाएगी और वाटर दिखा देगा तो यह क्या हो गए इसने नौन होमोजीनियस बना दिया इस मिक्शर लेकिन कैसे मिक्शर नौन हमोजीनियस अब होमोजीनिस मिक्शर क्या का सैपरेशन की बात की जाए और देख जाए नेकड़ आइस है तो हमोजीनिस मिक्शर होते हैं उनको तो आप नहीं देख सकते उनमें सेपरेशन बाउन्टरी नहीं होगी तो आपको लेगा पूरा पूरा सेम है जैसे वाटर के अंदर एलकॉल तो इसको आप सेपरेट भी नहीं कर सकते इसली इनको आप से सकते हो इसके एगंज़ाम्स को तो जाब है ये स आफ नेर आई से देख सकते हैं हों फोटो दिस मिक्शर देख जा सकता है एग्जामपल एंसके तन सैलफर सलफर एंस था नथान फृलिंग एंड प्रकॉशा झाअर्रा वे रहेते हैं अबने छाइए के लिखाए तो इंपूरीट यूण कर सकते हैं तो क्यों नहीं है टेक्पन heir तो तो हर तरह की ने अलाग अलाग टेच्निक है पहले टेक्निक मिल इक ऑती है यह कंदर सब्लीमेशन सभी मीशन लेकिन वत न हम पहले आपको अब कर देखिए यह जब सबस्टास कहें जो सब्सक्रान्स उसको किसी मिक्चर को हेट्रों इसबना रहा रहा है उसका साइस बढ़ा है तो आप उसको फिल्रेशीन से सबना दिया सब्सक्राइब वा या दोनों के दोनों सॉल्यूशन जो होते हैं यह सब्सक्राइब है यह हेट्रोजीनियस मिक्शर बनाते हैं होमोजीनियस नहीं बनाते क्यों क्योंकि इनमें पार्टिकल का साइज देखा जा सकता है अगर को लाइडल की बात की जाए तो 10 पार मानेस के सेविंच सेंटिमेटर से सब्सक्राइब की बात कि जाए जिसके अंदर साइज बहुत बड़ा होता है कि है अब अ करद्सक्राइब क्योंत्रजाब क्लेटर विपाइडल से बड़ा होता उनुच्छा से मुकूले लेकिन अल्टीमेट ली फार्टिकल तो है ना हम वही चेक करना चाहरा है कि पार्टिकल्स हैं जो हेट्रोजीनिस बना रहे हैं इसको तो जबाब यह सब्सक्राइब लेकिन सब्सक्राइब बड़ा होता है तो इनको अलग अलग करने की अलग टेक्निक फिर बस बात यहां थी इसलिए मैं आपको समझा रहा था इन दोन जो है इतना बड़ा इतना छोटा होता परटेकलस डाएच के जिस मैनल में लगाते हैं लगाते फिल्टरेशन वहोंता है आपके पेपर होता है यह आपके पास ऐसा कपड़ा होता इस को आंदर बहुत बार्टेशन दूर करना है ऐसा होमोजीनियस हिट्रोजीनियस मिक्षर को दूर करना है जिसके अंदर पार्टिकल का साइज बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बढ़ा हो जैसे के सस्पेंशन के अंदर तो इसके तुरू इस जाली के थुरू हम जो है उसको अलग कर सकते हैं आसानी से तो इसलिए यू इतना छोटा शिर्णों से तो यह जो है नइन वह पार होह जाते हैं इन बोड़ मेंसे पार होजाते हैं Колई कर पारिकल तो इसलिए हैं फील्ट्रेस्टन में फ्लोब हो जाती है Кол зайटल पर आघर तो रौगिजर दीसकर न पैशन अब सबनेशन देख लेते हैं फ्लिट खहकrolle है आपका this is the process for quick and complete removal of suspended solid particles from a liquid by passing the suspension through the filter paper example removed of the solid particles from engine oil in a car engine filtration of tea from tea leaves in the preparation of tea आप समझे होंगे चाहे की पत्ती जो होती है वो अलग कर देते हैं वो कैसा अलग करते हैं सब मतलब अच्छा है और सिंपल है बहुत जादा suspension एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर solid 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 अब सब्लीमेशन की बात करें सोरी सब्लीमेशन एक ऐसा प्रोसेस है मैं आपको पीछे पता चुका हूं सब्लीमेशन की होता जिसमें solid solid सीधा gaseous यह फिर वैपर में convert हो जाता तो वह कहला था सब्लीमेशन और डी सब्लीमेशन में उल्टा होता था गया से फिर सॉलीड में convert हो रही थी आगर देखते हैं फिल्टरेशन में आपको बता चुका हूं पूरी तरह से अब नहीं बताऊंगा evaporation process क्या होता यह पीछे बता दिया अब crystallization देखते हैं इस method is mostly used for the separation and purification of solid part solid substances in this process the impurity solid or mixture is heated with suitable solvent like as alcohol water acetone and chloroform to its boiling point and the hot solution is filtered the clear filtered is cooled slowly to the room temperature when pure solid crystallizes out this is the separated by the filtration and dried crystallization क्या होता है actually आपको suppose that suppose that suppose that मैं आपको इस तरह समझाता हूं यह purification का method है यह separation का method है solid substances का तो solid substances suppose that दो ऐसे solid substances जो आपसमें मिक्स अप हो हुए है तो इनको क्या करते हैं शुरुवात में heat कर देते हैं heat करने से पूरा mix हो जाता है heat करने पर दोनों mix up हो जाते हैं अब इसको slowly cool करते हैं अब slowly cool करने से क्या होता है जो particles दो अब slowly slowly cool करेंगे तो इनका अंदर से पहला गर्म करने पर जब इनको गर्म स्टार्ट करना किया था तो इनका अंदर से impurity जो थी एक सबस्टांस से दूसरे सबस्टांस का अब उनको हमने ठंडा करके उसको चांद लिया तो क्या होगा अब चंड जो चंडवा पधार्थ होगा हमारे पास टो ये स्टिलेशन की बात कि जाए तो दिस्टिलेशन उन पधार्थों के लिए ये एक सबस्टांस के लिए कि जाता है जिनके boiling points इस उता है तो इस कंडिशव में क्या होता जिन माटेरियल के boiling point में थोड़ा difference होता उनको रखते हैं और उनको फिर boil करते हैं वाइल करने से यह होदा जिस material का boiling point कम होता वो पहले ही boil होने start हो जाता और उसको कहीं अलग इखटा कर लेते हैं अलग इखटा कर लिए तो इस process को कहते हैं distillation distillation बोलते हैं इस process को एक्जामपल है a mixture of copper sulphate and water और a mixture of water and methyl alcohol can be separated by this method करते हैं जो कम boiling point वाला होता वो यहीं रह जाता है और ज्यादा boiling point वाला मतलब कम boiling point से मतलब यह है कि जो एकदम heat पाने पर एकदम से निकलता हो तो बहुत निकल जाएगा जिसका boiling point ज्यादा वो यहीं रह जाएगा तो यह ऐसा होता है और फ्रेक्शनल डिस्टिलाइशन के अगते हैं यह सिंपल डिस्टिलाइशन थोड़ा सा डिफार है यह ऐसे material के लिए यूज किया जाता है जिनके boiling point में थोड़ा सा डिफरेंस होता है उपर वाला लगवग 25 परसेंट 25 से ज्यादा का डिफरेंस होगा तो अपर वाला भी हम चलर होते है ऌडिफषा पारेट बद्वाग्श में मिला लगा दी उसी को कुछ इंपूर्टेंट इंफिटन मट Помट्यर करने होतेहां उन material को अगर आप इस इंक के solution में डाल दोगे तो पर्टिकुलर इंक के कलर को ही एब्जोर्ब कर लेगी तो एब्जोर्ब करना मतलब separate करना अब इसने separate कर लिया इसमें without इंक वाला solution मचेगा इस condition को यह फिर इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं क्रोमेटोग्राफी यह क्रोमेटेग्राफी कही तरह होती है जैसे के कॉलम क्रोमेटोग्राफी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी पेपर क्रोमेटोग्राफी हाई प्रेशल लिक्विड क्रोमेटोग्राफी इन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी गैस क् क्रमेटोग्रफी कई कई होती है इतना को सब्सक्राइब करना होता है Jy कि अब मेल्टिंग पॉइंट के पार में पढ़ देते हैं कुछ मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है तो जिस पॉइंट पार के वह लिक्विड स्टेट में इनकी लेंगविज बहुत अजीब सी है बस इस तरह समझ लीजिए जिस पॉइंट पर पूरा मटेरियल पूरा मटेरियल एक साथ और एक साथ वैपॉराइज होने की टेंडेंसी रखता है हाँ तेंपरीचर पर ऐसा होने स्टार्ट हो जाए है अब दीकिंगरों तो यह whole और वैपॉराइज की बहात की लिए यहां सब मॉलीक्यूल से वाटर मॉलीक्यूल लेकिन जब सारे मॉलीक्यूल एक साथ होल मॉलीक्यूल एक साथ वैपराइज होने स्टार्ट हो जाए तो यह फिनोमेना कहलाता है बॉइलिंग पॉइंट इस टेंपरिचर को बोलते हैं इस पर ऐसा होता है घर सबसक्राइज का अलग अलग बॉलिंग वैएजह वाटर का याद रखिएगा और किसी का नहीं फ्रीजिंग पॉइंट की होता जिस पॉइंट पर आकर फ्रीज होने शुरू हो जाएता सोलिड में लगता है को भी मैटेरियल तो वह गिलाता सोलीडिफिकेशन यह फिर उस पॉइंट को बोलते हैं सोलीडिफिकेशन पॉइंट अगर यह सोलिड वाटर है मतलब वाटर बनाना चाह रहा हूं मैं वाटर लिक्विट से वाटर वाटर से सोलीडिफिकेशन प्रोसिज होगा लेकिन जब स्पेशल केस आ जाता है वाटर का तो इस फिनोमेना को चेंज कर देते हैं फ्रीजिंग पॉइंट से तो यही फिनोम के कंटेनर उसका अंदर लिक्विट भरा हुआ है जो आप इसको हीट करने स्टार्ट करोगा तो लिक्विट उड़ना शुरू हो जाएगा लिक्विट हीट पाकर वैपराइज और आप नहीं किसी चीज से इसको डग दिया तो यह वैपर यह वैपर जो बन उड़ी है वह इस लिक्वीड पर बापस इस स्टेश्ण लागाने स्टार्ट गया यह प्रेश्छ किलाता है और एक Но कुछ नहीं है तो यह सारे पाइंट कबर होगैं मिपर प्रेशर होगाई इवापरेशन फ्रेजिंग बॉ Bieber बॉइलिंग पॉइंट कॉंसेफ्ट ऑफ एक्चेंज इन स्टेट स्टेट चेंज हो रही है मिल्टी पॉइंट और आपने यह भी देख लिया सैडिमेंटिशन क्या यह थोड़ा हलके में ले लिया और यह था भी हलका बता दिया उपर से क्रोमेटिक ग्राफिक क्या होती है और देखते हैं क्या पड़ा हमने क्या हुआ है उन्टाइक सब्सक्राइब क्या होती है यहीं बता दिया गया था प्योर सब्स्टांस के बारे प्योर सब्स्टांस अच्छे से अच्छे से मेंटल स्की फोम में में अच्छे फोम में अच्छा लेकिन बता रहा हूं आपको और हो एक्स्ट्रम है मिक्स्टर पर लिया हमने होgesehenus हिट्रोजीने बहुत जादा । पूइंटिस के गए तो लाइक शेर जरूर करें आप लिए बनाए गए इसको जाहते से ड़ेखें दॉट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझस्ट मुझसे पूछें कि ये सवाल आपने बताया किस तरह से हो और है किस तरह से जो बीडावट हो आप मुझसे पूर्च सकते हैं डिस्कस कर सकते हैं वीडियो अच्छ लगी हो तो शेयर जरूर करते हैं थैंक्यू सो मुच कि अच्छ कि अच्छ